Friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. देखिए आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चंस में, that is going to be ancient history. इस लेक्चर को जरूर देखना क्योंकि इससे मेरा मानना है इससे आपको एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को जरूर मिलेंगे। बड़े important टॉपिक्स मैंने लिए हैं। स्टैटिक एग्जाम जो state pcs आने वाले उसमें तो बहुत ही important है, प्लस यूपीएससी ऐसे एग्जाम्स याद रखिएगा उसके लिए भी हमने पूरे तरीके से क्वेश्चंस कवर किए हुए हैं। ओके, अगर आप देखना चाहते हैं एग्जाम्स क्वेश्चंस किस तरह के आते हैं तो एक बार लेक्चर को एंड तक देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। ओके, ये लेक्चर नंबर 103 है, मतलब हम कितने सारे क्वेश्चंस करा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ऐसे कौन से इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं जो आपके कमिंग एग्जाम्स के लिए important है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए अगर आप एग्जाम्स के लिए अपने सीरियस है तो। Okay, let's start with the first question. पहला क्वेश्चन बड़ा स्टैटिक क्वेश्चन बट एग्जाम में आएगा आएगा। रिमेंबर क्वेश्चन है which among the following compose Aihole inscription, याद रखिएगा, ऑफ, uh, Pulakeshin second. Remember so Aihole inscription बड़ा फेमस इंस्क्रिप्शन है। ओके, पूछा गया इसको कंपोज किसने किया है। <clears throat> ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। रिमेंबर मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूं, ये इस इंस्क्रिप्शन को कंपोज किया है जिसने भी किया है, रिमेंबर बड़े important पोएट हैं, ठीक है, और उन्होंने संस्कृत में कंपोज किया है, याद रखिए किसमें किया है, संस्कृत में। ओके, तो करेक्ट आंसर कौन है याद रखिएगा। तो याद रखिएगा, पुलकेशिन सेकेंड के ही पोएट थे, रिमेंबर उनका नाम था दैट इज रवि कीर्ति, याद रखिएगा इन्होंने ही कंपोज किया है ऐहोल इंस्क्रिप्शन, बड़ा फेमस है, एग्जाम में क्वेश्चन डन मानिए ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। अगर आप गूगल में भी टाइप कर देंगे रिमेंबर तो विकीपीडिया की पहली लाइन ही ये लिखी होगी, रिमेंबर, क्योंकि मोस्ट important चीज है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, दैट इज रवि कीर्ति। मैंने लिखा भी है पुलकेशिन सेकेंड जो है उन्हीं के कोर्ट पोएट थे जिन्होंने संस्कृत में, अ, इस इंस्क्रिप्शन को कंपोज किया है। Okay, let's move to the second question. Second question ये भी important है, ये क्वेश्चन आपको यूपीएससी ऐसे एग्जाम में देखने को मिलेगा। यूपीएससी आजकल कुछ इस तरह ही क्वेश्चन बनाती है कि एक टर्म दे देगी, जैसे सुदेशी दे दिया, नानादेशी दे दिया, ठीक है, अनुवर दे दिया, ये टर्म दे दिया, उसने बोला ये पल्लवा किंगडम के कुछ टर्म्स हैं, रिमेंबर, ठीक है। अब पूछा गया है ये किससे रिलेटेड है, ठीक है, ये टर्म जो है किससे रिलेटेड है। पल्लवा किंगडम आई होप आपको पता होगा, देख सकते हैं पल्लवा किंगडम है। ओके, तो पूछा गया है ये टर्म न्यूज में है या ये किससे रिलेटेड थे, ये क्राफ्ट्समैन थे, ये ट्रेडर्स थे, ये आर्मी डिविजन्स थे या टैक्सेस थे। अब ये हो जाता है बड़ा स्टैटिक क्वेश्चन, ओके, और याद करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है कि सर ये कैसे याद करें। तो देखिए आप अपने नोट्स पे तुरंत अपडेट करिए इन पॉइंट को। करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है, इनको हम ट्रेडर्स कहते थे, याद रखिएगा। तो सुदेशी, नानादेशी, याद रखिए, अनुवर, याद कर सकते हैं, देसी के नाम से आप याद कर लीजिए कि इनको ट्रेडर्स कहा जाता था। ओके, डिस्क्रिप्शन अगर आप इस टॉपिक का पढ़ना चाहते हैं मैंने पूरा यहाँ पर मेंशन कर दिया है। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप इसके बारे में पढ़ भी सकते हैं। ओके, बट याद रखिए इनको ट्रेडर्स कहा जाता था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number third, again important question. Chola dynasty की कभी बात की जाए, ओके, सुना होगा चोला डायनेस्टी के बारे में। मैंने तीन important टेम्पल्स लिखे हैं, शायद आपने सुना भी होंगे, Brihadeeswara temple, Shore temple, Virupaksha temple. Remember सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में ये तीनों टेम्पल लोकेटेड कहाँ हैं, आज की डेट में किस state में लोकेटेड है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए कि किस state में लोकेटेड है। ओके, <clears throat> अब पूछा गया इसमें से कौन सा चोला डायनेस्टी के किंग ने बनाया हुआ है। ओके, ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो आप सोच सकते हैं विरूपाक्षा टेम्पल, अगर आपको लोकेशन पता हो तो आप कहेंगे नहीं सर ये तो चोला किंगडम में नहीं बना होगा, बिल्कुल सही है। थर्ड अगर आप कट करते हैं तो करेक्ट आंसर आता है, that is option number A, one only, remember. अब आपके दिमाग में होगा सर फिर ये टेम्पल्स कहाँ पर लोकेटेड है, पहला तो आपको ये बताना है। अब किसने कंस्ट्रक्ट करवाए हैं ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, तीनों का, रिमेंबर, ठीक है। बृहदेश्वर टेम्पल किसने बनाया, ऑफकोर्स चोला के रूलर ने बनाया, नाम बताइए। ओके, शोर टेम्पल किसने बनाया और विरूपाक्षा टेम्पल किसने बनाया। ओके, बड़ा important है, विरूपाक्षा टेम्पल आप पढ़ेंगे तो आपको एक क्वीन का नाम आपके सामने आएगा, बड़ी फेमस क्वीन है। ओके, तो तीनों का करेक्ट आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। यहाँ पर correct answer option number A है, दैट इज वन ओनली, जो, अ, चोला डायनेस्टी के रूलर्स ने बनाया हुआ है। ओके, पीडीएफ आप इसको पढ़ सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वैसे, बट आप इसको पढ़ सकते हैं, बट आप फाइंड आउट करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए आपको डायनेस्टीज लिखी हुई है, ठीक है, और यहाँ पर वो state का नाम लिखा हुआ है, क्या ये डायनेस्टी यहाँ पर थी, जैसे कि अहोम डायनेस्टी असम लिखा हुआ है, ककटिया डायनेस्टी बड़ी फेमस डायनेस्टी आंध्र प्रदेश लिखा हुआ है, ओके, चेरा डायनेस्टी केरल लिखा हुआ है। ये ऐसे क्वेश्चन, ये इजी क्वेश्चन है मेरा मानना है, बट स्टिल ट्रिकी हो सकता है, कंफ्यूजन आ सकता है। अहोम डायनेस्टी तो पढ़ी होगी शायद आप लोगों ने, yes it is related to Assam. Okay, first correct है, इसका मतलब अभी भी हम डाउट में हैं। ककटिया डायनेस्टी, यस ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, रिमेंबर, तो आंध्र प्रदेश में बिल्कुल सही है, सेकंड भी सही है, इसका मतलब अब ऑप्शन ए और डी में से चेरा कहां पर है, तो चेरा चोला पांड्या तो आपने पढ़ा ही हुआ है, और Chera yes it belongs to Kerala, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, all of them are correctly matched. Easy question था, नहीं पता था तो इसको अपने नोट्स में अपडेट करिए। ओके, तो correct answer that is option number D. Okay, next question number fifth, easy question Madhya Pradesh के स्टूडेंट्स के लिए और भी लोगों के लिए इजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। एक oldest known art in India जिसको हम भीमास कहते हैं, याद है भीमास लॉन्च कहते हैं। एक भीमा कौन थे रिमेंबर, जिसको नहीं पता भीम कौन थे, भीमा मैं बोला भीम आप बोल सकते हैं, जो पांडव प्रिंस थे फ्रॉम द महाभारत, याद रखिएगा जो पांडव के प्रिंस थे महाभारत से, उनको भीम कहा जाता था, तो उन्हीं की लॉन्च है, उन्हीं की केव कह सकते हैं। तो उसका नाम क्या है, ऑप्शन है Ajanta caves, okay, Karla caves, Bhimbetka caves या एलोरा केव्स। ओके, अब ये क्वेश्चन तो आसान हो जाता है, ठीक है, बट कुछ लोग ज्यादा दिमाग लगाने लगते हैं ऐसे क्वेश्चंस को देख के कि भीम है तो क्या होगी केव, ये सोच लगते हैं, बट इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन में सी है, याद रखिए भीमबेटका केव्स। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, कभी-कभी क्वेश्चंस पे दिमाग इतना लगाने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। बट आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। किस ईयर में ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट बताई बनी, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, किस ईयर में, अ, Bhimbetka became the UNESCO world heritage site, remember. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है भीमबेटका केव्स। आई होप अगर आप विजिट करें भोपाल तो जरूर भीमबेटका केव्स को विजिट करिएगा। ओके, चलिए, तो correct answer option number C है। Question number six, Mahayana Buddhism, दो टाइप के बुद्धिज्म, हीनयान बुद्धिज्म, महायान बुद्धिज्म, पढ़ा होगा दो टाइप के बुद्धिज्म, मैंने पढ़ाए भी हुए हैं, रिमेंबर। इनमें से महायान बुद्धिज्म के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? ओके, अब देखिए आप सारे स्टेटमेंट्स पढ़ेंगे और आपको आंसर बताना है। ओके, तो अगर आप let us suppose मैं फोर्थ स्टेटमेंट से स्टार्ट करता हूं, क्या अशोका एम्परर ने महायान स्कूल को प्रमोट किया, पैट्रोनाइज किया? ओके, तो अगर आपने पढ़ा होगा हीनयान महायान बुद्धिज्म, तो मैं बता दूं अशोका ने हीनयान बुद्धिज्म को पैट्रोनाइज किया था, महायान को नहीं। तो देखिए अगर ये स्टेटमेंट रॉन्ग है तो इसका मतलब ये तो डन हो गया कि वन टू सही था, मतलब वन टू आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, बट वन और टू स्टेटमेंट सही है। ध्यान रखिएगा एग्जाम में नॉलेज के साथ साथ आपकी, आप किस तरह क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं वो भी मैटर करता है। जरूरी नहीं आपको हमेशा नॉलेज ही सही आंसर तक ले जाएगा। बहुत लोग नॉलेज के पीछे भागते हैं कि अरे सर ये क्वेश्चन नहीं बना तो अब मैं पूरा महायान बुद्धिज्म के लिए तीन घंटे दे दूंगा, ऐसा जरूरी नहीं है। याद रखिएगा आपको कभी-कभी छोटे-छोटे पॉइंट्स भी आपको हेल्प कर जाते हैं, जैसे मुझे ये हेल्प कर गया पॉइंट। ओके, अब मैं थर्ड पॉइंट पढ़ूंगा सीधे कि Mahayana school predominantly use Sanskrit as a language. बिल्कुल सही बात है, संस्कृत को यूज किया जाता था। ओके, तो इसका आंसर हो गया that is option number C, one two and three. Okay, but अब आपको मुझे बताना है हीनयान बुद्धिज्म की मैं बात कर रहा हूं, हीनयान में कौन सी लैंग्वेज यूज की जाती थी, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, महायान और हीनयान में डिफरेंसेस तो ऑलरेडी पढ़ा रखे हैं, रिमेंबर, ठीक है, बट स्टिल आप मुझे हीनयान में कौन सी लैंग्वेज यूज की जाती थी, हीनयान स्कॉलर्स में कौन सी लैंग्वेज यूज की जाती थी, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो करेक्ट आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर सी है। ओके, चलिए ये पूरा डिटेल मैंने यहां पर मेंशन कर दिया, आप पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, बड़ा important क्वेश्चन है, एग्जाम में डन मानिए क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। state pcs देने वाले उत्तराखंड, एमपी, यूपी, बिहार, ये सारे, अगर आप राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, ये सारे उत्तराखंड, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर का एसआई का एग्जाम आप देने वाले, झारखंड, छत्तीसगढ़, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल रहा है। रिमेंबर इस बार क्वेश्चन है द प्रिसेसर, या देखिए प्रेडेसर ऑफ बुद्धा, मतलब बुद्धा जी से पहले जो थे बुद्धिज्म में उनका नाम क्या था, ठीक है। ऑप्शंस मैंने आपको चार दे दिए हैं, आपको करेक्ट आंसर बताना है, ठीक है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में उनका सक्सेसर भी बताइए, ठीक है। उनसे पहले कौन था वो तो मैंने यहां पर पूछ लिया है, उनका सक्सेसर कौन था ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ऑप्शंस यही रहेंगे, ठीक है। तो इसका जो आंसर है, ठीक है, प्रेडेसर कौन था, याद है उनसे पहले कौन था, तुरंत नोट्स में अपडेट करिए। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, याद रखिएगा कश्यपा बुद्धा, याद रखिएगा। तो कश्यपा बुद्धा जो थे, Kassapa Buddha, that is he was whom, that is predecessor of Buddha, Lord Buddha, remember. इसके बाद मैंने क्या पूछा, सक्सेसर कौन था, उनके बाद कौन आया, यही ऑप्शन आपके सामने, मतलब आपके सामने ए, सी और डी ऑप्शन बचता है। तो कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर बताइएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, याद रखिए state pcs में तो खासकर मिलेगा। ओके, तो करेक्ट आंसर आपको मुझे बताना है जो मैंने पूछा है, इसका तो बी आंसर है। ओके, चलिए अब हम आगे मूव करते हैं। मैंने आपको कुछ ANCIENT HISTORY क्वेश्चन करा दिए, जैसे आपको पता होगा मेरे क्वेश्चंस के साथ कुछ Current Affairs के भी क्वेश्चंस होते हैं। तो चलिए आप Current Affairs के क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन से ऐसे Current Affairs के क्वेश्चन जो एग्जाम के लिए important है। ओके, क्वेश्चन है यहाँ पर, याद रखिए जो मध्य प्रदेश से देख रहे हैं इस वीडियो को उनके लिए क्वेश्चन बहुत ज्यादा important है, ठीक है, बाकियों के लिए भी important है। Which company has started India's first project, India का पहला project of mixing hydrogen into natural gas system. याद रखिए हाइड्रोजन को नेचुरल गैस सिस्टम में, ब्लेंडिंग की जाएगी, किसने स्टार्ट किया है? ओके, ऑप्शन है ओएनजीसी, एनटीपीसी, गेल या पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन। ओके, तो जिसको पता था बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तुरंत अपडेट करिए। मध्य प्रदेश में इंदौर में, रिमेंबर जहां से मैं वीडियो बना रहा हूं वहां से रिमेंबर गेल ने ये स्टार्ट किया है। करेक्ट आंसर गेल है रिमेंबर, तो उन्होंने ये चीज स्टार्ट की, इसलिए ये मध्य प्रदेश के पर्सपेक्टिव से बहुत important क्वेश्चन रहता है और बाकियों के पर्सपेक्टिव से important क्योंकि इंडिया का पहला है रिमेंबर। सो गेल हैज ने स्टार्ट किया इंडिया का पहला प्रोजेक्ट, याद है इसमें हाइड्रोजन को नेचुरल गैस के साथ मिक्सअप किया जा रहा है, इंदौर मध्य प्रदेश से स्टार्ट किया गया है। Okay, next question, next question again very important, अभी दो दिन से न्यूज में चल रहा है remember, that is modified elephant. अब देखिए मोदी आ गया इसमें, ठीक है, है ना, है ना, सॉरी मोडिफाइड नहीं मॉडिफाइड रिमेंबर, ठीक है, मॉडिफाइड एलिफेंट रिमेंबर। तो इसका अब एक्चुअली इसको कहीं कहीं लोग इसको मेम्स में मोदी भी यूज कर रहे हैं, इसलिए मैंने वो यूज कर लिया, बट याद रखिएगा मॉडिफाइड एलिफेंट रिमेंबर। तो ये जो है ये न्यूज में चल रहा है, ठीक है। तो मॉडिफाइड एलिफेंट के बारे में पूछा गया ये क्या है जो अभी न्यूज में चल रहा है रिमेंबर। अभी अमेरिकन ने इसके बारे में कुछ बताया भी है, अमेरिकन की एजेंसीज ने। ओके, ये एक हैकिंग ग्रुप है, ये ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट है, जेनेटिकली मॉडिफाइड एलिफेंट है, ये नन ऑफ the above है। तो एलिफेंट देख के तो कुछ लोग सोच रहे होंगे सर ये कोई एलिफेंट होगा, हाथी वगैरह होगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड एलिफेंट, तो आपको ही पता है ये एलिफेंट तो नहीं होगा, ठीक है। कुछ लोग सोच रहे होंगे नन ऑफ द अबव भी नहीं है, ए और बी में से करेक्ट आंसर बताना है, याद रखिएगा। तो इसको नहीं पता है तुरंत इसको, जिसके एग्जाम में कंप्यूटर से क्वेश्चन आ रहे हैं, साइबर से क्वेश्चन आ रहे हैं, correct answer option number A है। ये एक हैकिंग ग्रुप है, याद रखिएगा, जो एक तरीके से अटैक कर रहा है, एक तरीके से स्पैम्स भेज रहा है, ठीक है, उनका डाटा चुराने की कोशिश कर रहा है, तो that is a hacking group जो अभी अमेरिकन ने, देखिए मैंने लिख भी रखा है, अमेरिकन एजेंसी ने अभी इस मॉडिफाइड ग्रुप के बारे में, मॉडिफाइड एलिफेंट के बारे में बताया है रिमेंबर। तो this is also important, description आप यहां पर पढ़ सकते हैं। ओके, लास्ट क्वेश्चन जो है Current Affairs का वो है वन ओशन समिट के बारे में। ये बड़ा न्यूज में चल रहा है। अभी इसकी समिट वर्चुअल हुई रिमेंबर, नाइन, टेंथ और इलेवेंथ फेब को हुई रिमेंबर। हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी पार्टिसिपेट किया, मतलब इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया इस वर्चुअल समिट में। अब ये इसी के रिगार्डिंग मैंने क्वेश्चन बनाया वन ओशन समिट, एक क्वेश्चन बनाया, पूरी समिट कंप्लीट हो जाएगी। पहला कि इस समिट को ऑर्गेनाइज किया गया है इंडियन ओशन कमीशन ने। ओके, सेकंड स्टेटमेंट, इसका एम जो था to raise collective level of ambition of international community on marine issues. Okay, अब ओशन समिट ओशन से रिलेटेड है, ठीक है। अब सेकंड स्टेटमेंट, एम इसका क्या होगा? एम जनरली आप देखेंगे स्टेटमेंट जब बनाए जाते हैं जनरली सही होते हैं अगर ओनली स्टेटमेंट ना हो, ये मेरा मानना है रिमेंबर। एक बार फिर से देख लो, ओनली स्टेटमेंट तो नहीं है, बिल्कुल मेराइन इश्यूज से रिलेटेड होगा, बिल्कुल हो सकता है, सही है, मेराइन इश्यूज से रिलेटेड है, सेकंड सही है। और जनरली फर्स्ट स्टेटमेंट जो बॉडी दी जाती है जनरली UPSC गलत देती है, ऐसा मेरा मानना है, जरूरी नहीं गलत हमेशा गलत दे, सही भी हो सकती है। ओके, यहां पर बॉडी गलत दी हुई है रिमेंबर, तो करेक्ट आंसर यहां पर बी है, टू ओनली। अब आप सोचेंगे सर ये है क्या Indian ocean summit, one ocean summit, तो मैं आपको बता देता हूं, इसको ऑर्गेनाइज किया गया है फ्रांस के द्वारा रिमेंबर, ठीक है, और कॉपरेशन है इसमें यूनाइटेड नेशन का और वर्ल्ड बैंक का, बड़ी important ऑर्गेनाइजेशन है, important है। इंडिया ने पार्टिसिपेट किया, अगेन वेरी important है। और इसका समिट मैंने आपको बताया मेराइन इश्यूज के रिगार्डिंग ये समिट होल्ड हुई थी, रिमेंबर। और यूनाइटेड नेशन ने ये पॉइंट और याद कर लीजिए, 2021 से 2030 तक, ठीक है, क्या डिक्लेयर कर दिया है, decade of ocean science for sustainable development declare किया, याद रखिएगा, decade, decade of social science for sustainable development, uh, declare किया है। तो एक, uh, 10 साल की टाइम पीरियड को डिक्लेयर कर दिया गया है। ओके, तो ये था, ये important है, वन ओशन समिट, क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेंगे। ओके, इंडिया ने पार्टिसिपेट किया हुआ है। तो यहाँ पर हमारे 10 क्वेश्चंस कवर होते हैं, ठीक है। आई होप आपको क्वेश्चंस बड़े अच्छे लगे होंगे, बहुत कुछ सीखा होगा ANCIENT HISTORY में और बहुत कुछ नोट्स में आपने अपडेट कर लिया होगा, that is very important. Okay, अब मेरा एक कोर्स भी चल रहा है, अगर आप चाहते हैं मुझसे सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हैं, ANCIENT HISTORY, medieval, modern, अभी तो मैं बता दूं मैं एनसीईआरटी कवर कर रहा हूँ क्लास 6 से लेकर 12 तक की, तो ये मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया। अगर आप अभी इस बार का एग्जाम दे रहे हैं, आपको दिक्कतें आ रही हैं, सर कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, कॉन्फिडेंस डाउन है, कोचिंग ज्वाइन कर रखी है बट वो लास्ट में बूस्टअप नहीं मिल रहा है, तो तुरंत इस कोर्स को ज्वाइन कर लो, बूस्टअप मिलने की मेरी श्योरिटी है, रिमेंबर, ठीक है। तो इस कोर्स को आप, इसका डिटेल्स आपको मेरे एप्लीकेशन में मिल जाएगी, तुरंत लिंक से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, दूसरा मैंने अभी आपको बताया, मैंने एनसीईआरटी की क्लासेस भी चालू कर रखी हैं, 6 से लेकर 12 तक की सारी एनसीईआरटी में पढ़ा रहा हूं, जिसमें हर सब्जेक्ट, चाहे POLITY हो, ज्योग्राफी हो, history हो, economics हो, सारे सब्जेक्ट मैं डील कर रहा हूं। तो एक बहुत ब्रॉड लेवल पे एक बेस कवर हो जाता है आपका कि आपको कमिंग एग्जाम्स में हेल्प करेगी। आप कहेंगे सर एनसीईआरटी तो हमने पढ़ रखी है, बट एक बार मेरा आप लेक्चर देखना, मैं कोशिश करूंगा एक दो लेक्चर मैं यूट्यूब पे भी डाल दूं, आप लेक्चर देखना है, जो एनसीईआरटीज होती है ना वो बड़ा पैराग्राफ में दी रहती है और उसको पढ़ना बड़ा डिफिकल्ट होता है, याद रखना बड़ा डिफिकल्ट होता है, पढ़ना क्या है छोड़ना क्या है ये बड़ा डिफिकल्ट होता है। और यही मेरी एनसीईआरटी की क्लासेस में आपको बेनिफिट मिलता है। जैसे मैंने देखी अभी क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी स्टार्ट की है, तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तुरंत इस कोर्स को भी आप एक बार एप्लीकेशन में विजिट कर लें। अगर आप 2023 के लिए एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक बार एनसीईआरटी तो कंप्लीट हो जानी चाहिए अगर 2023 का एग्जाम दे रहे हो तो। ओके, आगे मैं आपको बता दूं ऐप कहां पे मिलेगा, एप्लीकेशन का नाम है dewashish classes, लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सब कुछ मेंशन कर रखा है, ऐप को डाउनलोड करो। सर Iphone User है, उसका भी प्रोसीजर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया। सर ऐप को हमको यूज नहीं करना, हमको Laptop यूज करना है, Laptop पे भी ऐप वर्क करेगा, उसका भी प्रोसीजर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। ओके, तो यहां पर हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आपने देखोगे बहुत फास्ट फॉरवर्ड में हम जल्दी जल्दी क्वेश्चंस कराते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, यही हमारी यूएसपी है, रिमेंबर। तो अगर आपको ये चीज़ पसंद आती है, टाइम वेस्ट कम होता है, नॉलेज ज़्यादा मिलती है, रिमेंबर, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। क्वेश्चंस में कुछ इंटरेस्टिंग सीखने को मिला, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फर्स्ट टाइम आए हैं, नोटिफिकेशन का बटन दबा दो जिसमें आपको हमारी इंफॉर्मेशन मिलती रहे हमारे कमिंग लेक्चर्स के बारे में। कोई सजेशन देना चाहते हैं बिल्कुल आप सजेस्ट कर सकते हैं, प्लस कोई डाउट क्वेरी है वो भी कमेंट करें, बट जो मैंने पूछा है उनको तो जरूर कमेंट करिए। भूल गए मैंने क्या पूछा है, कोई बात नहीं, लेक्चर कंप्लीट होने के बाद वापस सुनो और जो जो मैंने आपसे पूछा कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए, हम आपके कमेंट्स रीड आउट करते हैं।